AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में आपका स्वागत है। देखिए railway recruitment big update, railway की तरफ से, रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से जो है एक बड़ी अपडेट है, एक सुनहरा अवसर है, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं। आरपीएफ में एसआई एवं कांस्टेबल की बड़ी भर्ती और 4660 पदों पर यह भर्ती घोषित हुई है। ऐसा मौका हाथ से न जाने पाए। चलिए अपडेट देखते हैं, क्या है अपडेट। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, जिससे सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। चलिए देखते हैं। ये देखिए railway recruitment big update, government of India, ministry of railways की तरफ से जो है ये जारी हुई। रेलवे प्रोटेक्शन स्पेशल फोर्स और रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की मीन्स आरपीएफ, आरपीएफ की जो है मीन्स रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की जो है बड़ी अपडेट है। एप्लीकेशन के लिए क्या-क्या है देख लेते हैं। देखिए एक है सब इंस्पेक्टर की, RPF SI की। तो RPF SI की जो है ओपनिंग डेट इसकी होगी एप्लीकेशन की 15 अप्रैल 2024 और क्लोजिंग डेट वहीं 14 मई 2024। कहने का मतलब 15 अप्रैल से फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे और सब इंस्पेक्टर और वहीं दूसरा जो है, दूसरा पद है कांस्टेबल का। तो चलिए देख लेते हैं कि अलग-अलग में कितना क्या है। सब इंस्पेक्टर जो है इनका जो पे है वह 36,400, वहीं कांस्टेबल का 21,700 और उम्र सीमा जो है 20 से 28 वर्ष जो है एसआई की है और 18 से 28 ईयर्स जो है वह कांस्टेबल की है। एसआई के कुल चार सौ बावन पदों पर भर्ती है, तो वहीं कांस्टेबल के आरपीएफ कांस्टेबल के कुल 4,208 पदों पर, मीन्स टोटल जो है 4,660 पदों की ये बड़ी वैकेंसी है। ठीक है, चलिए आगे और अपडेट देख लेते हैं। एज की जो गणना की जाएगी वह 1/7/2024 के आधार पर की जाएगी। ठीक है, उसके अलावा सारी चीज़ें आप डिटेल में पढ़ ही सकते हैं। चलिए और देख लेते हैं आपको करना क्या है। कैटेगरी कमिटीज के आधार पर जो है फी एसआई के लिए और क्या कहते हैं कांस्टेबल के लिए, सभी के लिए जो है पाँच सौ रुपये, ठीक है। मीन्स इसमें जो है जैसे जनरल कैटेगरी, ओबीसी इनके लिए है, वहीं एससी, एसटी और एक्स सर्विसमैन फीमेल इनके लिए ढाई सौ रुपये, ठीक है। तो ये फी निर्धारण है। एलिजिबिलिटी जो है अगर देखें तो eligibility of the candidates will be provisional based on the detail issued by the candidate in the application candidate, ठीक है। और मीन्स पूरा नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करके जब देखेंगे तो सारी नोटिफिकेशन में है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वैकेंसी अच्छी है, बड़े पदों पर है। जो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती अभी आई, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती जो है बासठ हजार समथिंग पदों पर थी, बड़ी भर्ती वो भी थी, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस और स्टेट लेवल की सर्विस में बहुत अंतर। सेंट्रल गवर्नमेंट में यह वैकेंसी बहुत कम आती है। बहुत ही सुनहरा अवसर है कि आपको एसआई बनने का। यूपीएसआई से ऑल the best आपका जो है यहाँ अगर ग्रेड पे अन्य पर जाएंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस है, मीन्स RPF SI होगा। वहीं यूपीपी यानी उत्तर प्रदेश पुलिस या सिपाही या कांस्टेबल बेस पर अगर देखेंगे तो आरपीएफ की कांस्टेबल भर्ती जो है वह बहुत ही आपके लिए अच्छी होगी। और ग्रेड पे आप देख ही रहे हैं। और इस हिसाब से चार सौ बावन पद जो है वह एसआई के हैं, RPF SI के, और चार हज़ार दो सौ आठ पद जो है वह आरपीएफ कांस्टेबल के हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपका आवेदन जो है, आवेदन तिथि पंद्रह अप्रैल से आवेदन करना आपका चालू हो जाएगा और चौदह मई इसकी लास्ट डेट होगी। तो आप इसका अध्ययन करके पूरा डिटेल पढ़कर आप आवेदन अवश्य करें यदि इच्छुक हों। आपको चैनल की तरफ से कोई भी और भी ऑथेंटिक अपडेट रहेगी वो आपको बराबर मिलती रहेगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.